Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं आपकी हिंदी टीचर प्रज्ञा आपके लिए लेकर आई हूँ आपकी हिंदी बुक मंजरी का कक्षा सात का पाठ bahta pani निर्मला, जिसके लेखक हैं हीरानंद सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी। इस पाठ के अंतर्गत हम लेखक परिचय प्राप्त करेंगे और पाठ का सार। आज इस पढ़ाने को, इस पाठ को पढ़ाने का मेरा एक और उद्देश्य था। मुझे लगा हम तीन पार्ट पढ़ चुके हैं, एक ही कमरे में बैठे बैठे आपने वो पाठ पढ़ लिए, तो क्यों ना थोड़ा सा घूमने चला जाए, कुछ घूमा जाए, कुछ नया देखा जाए, कुछ नई वादियों के बारे में, पानी के बारे में, कुछ नए अनुभवों के बारे में जाना जाए। तो यहाँ पर हम ऐसा ही कुछ करने वाले हैं। तो तैयार हैं ना आप सब हमारे इस नई यात्रा के लिए? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, जो कि जिनका नाम आपको कई पुस्तकों में हीरानंद सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय नाम से भी मिलेगा, तो उनका जन्म 7 मार्च सन 1911 को कुशीनगर जनपद में हुआ था। कुशीनगर जनपद में। आपको हिंदी साहित्य में प्रयोगवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। प्रयोगवाद, जैसे कि आपने जब पाठ एक पढ़ा था जयशंकर प्रसाद जी के बारे में आपने पढ़ा था, वे छायावादी कवि थे, तो ये यहाँ पर प्रयोगवाद के जनक हैं, ये प्रयोगवादी कवि हैं, लेखक हैं के रूप में ख्याति इन्हें प्राप्त है। बावरा अहेरी, आंगन के पार द्वारा, कितनी नावों में कितनी बार, शेखर एक जीवनी, इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। रचनाएं यानी इन चीज़ों की इन्होंने, ये इन्होंने जो साहित्य है वो इन्होंने लिखा है। इनका निधन, निधन यानी कि मृत्यु, 4 अप्रैल सन 1987 ईस्वी में हुई थी। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जो थे, ये, ये पाठ जो अब हम पढ़ने वाले हैं, ये इनका एक यात्रा-वृत्तान्त है। यात्रा-वृत्तान्त से क्या समझ में आता है आपको? जब कहीं किसी स्थान की हम यात्रा करते हैं और वहां से वापस लौटने के बाद हम उस यात्रा का एक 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 वर्णन किसी को सुनाते हैं या करते हैं या लिखते हैं, वो यात्रा-वृत्तान्त कहा जाता है। ये जो पाठ है इसकी विधा भी यात्रा-वृत्तान्त है। ये, ये संस्मरण, यात्रा संस्मरण आप इसे कह सकते हैं। पाठ का सार देखते हैं। मुझे बचपन से नक्शे देखने का शौक है। नक्शे यानी कि मैप, जो आप सोशल साइंस वगैरह में देखते हैं ना, ज्योग्राफी में। आप समझेंगे कि कुछ भूगोल विज्ञान की प्रवृत्ति होगी, भूगोल यानी कि जियोग्राफी। नहीं, सो बात नहीं। असल बात यह है कि नक्शों के सहारे तो दूर दुनिया की सैर करने का मजा लिया जा सकता है। यूं तो वास्तविक जीवन में भी मैं काफी घूमा भटका हूं, <clears throat> पर उससे कभी तृप्ति नहीं हुई। तृप्ति का मतलब होता है सेटिस्फेक्शन, संतुष्टि का भाव।
हमेशा मन में यही रहा कि कहीं और चलें, कोई और नई जगह देखें। यानी अब आपको समझ में आ गया होगा कि आज हम कहीं ना कहीं की सैर तो करने वाले हैं। यात्रा करने के कई तरीके हैं। एक तो यह है कि आप सोच विचार कर निश्चय कर लें कि कहाँ जाना है। भाई कहीं जाना है तो पहले सोचना पड़ेगा ना कि हमें कहाँ जाना है। तो कहाँ जाना है ये बात सोचने के लिए पहला चीज़ दिमाग में आती है कि भाई घूमने कहाँ जाएं, कितने दिन के लिए जाएं, क्या-क्या वस्तुएं, क्या-क्या सामान लेकर जाएं। तो यहाँ पर पहला तरीका जाने का तो यही है जो शायद आप और मैं इस्तेमाल करते हैं। कब जाना है, कहाँ जाना है, कहाँ घूमने जाना है, जब हम घूमने जाएंगे तो उस स्थान पर कितना खर्च होगा, कितने दिन कितनी रातें वहाँ पर हम बिताने वाले हैं। फिर उसी के अनुसार छुट्टी लीजिए। छुट्टी यानी कि अगर आपके मम्मी पापा वर्किंग हैं या व्यवसाय करते हैं या कोई भी वो काम करते हैं तो उससे एक ब्रेक लेना पड़ता है उनको। टिकट कटवाइए, भाई आजकल तो ऑनलाइन बुकिंग का ज़माना है, सारा कुछ घर में बैठे बैठे सब हम पहले ही बुक कर लेते हैं। सीट या बर्थ बुक कीजिए, जिस भी तरीके से आप, जिस भी कन्वेंस से, यातायात से आप जाना चाहते हैं तो सीट और बुक बर्थ आपको बुक करना होता है। होटल डाक बंगले को सूचना देकर रिजर्व कराएं, हम कहाँ जाने वाले हैं, कितने दिन रुकेंगे, किस होटल में रुकेंगे, ये सब चीज़ें हमें पहले से ही प्लानिंग करनी होती है। भावी अतिथियों को खबर कर दीजिए, यानी जिनके घरों में हम जाने वाले हैं या जो हमारे घरों में आने वाले हैं उनको हम पहले से इन्फॉर्म कर देते हैं कि भाई इस इस डेट से इस डेट तक हम अपने घर में नहीं मिलेंगे, या हम उनके घर जा रहे हैं तो इस तारीख से इस तारीख तक के लिए हम आपके घर में आ रहे हैं, और तब चल पड़िए। तो इतनी सारी तैयारी तो जाहिर सी बात है करनी पड़ती है। बल्कि एक दूसरा तरीका है। ये तरीका कैसा था? बहुत ज़्यादा व्यवस्थित था, सिस्टमेटिक। इस, क्योंकि इस तरीके की यात्रा जब की जाती है उसमें कोई उलझन नहीं होती है कि कहीं किसी स्थान पर आप गए हैं, वहाँ पर आप रुकना चाहते हैं तो होटल में आपको रूम नहीं मिल रहा है या कहीं पर रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है, सीट नहीं मिल रही है, टिकट नहीं मिल रहे हैं। इन सब उलझनों से बचने के लिए हम इस सिस्टमेटिक तरीके से यात्रा करते हैं। अब यहाँ पर है, लेकिन इसमें मज़ा बिल्कुल नहीं है। ऐसा कौन कह रहे हैं? हमारे लेखक कह रहे हैं। यह भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि बहुत से लोग ऐसी यात्रा करते हैं और बड़े उत्साह के साथ वापस आ जाते हैं। इस तरीके की यात्राओं में किसी किसी का अनुभव बहुत अच्छा होता है, लेकिन इतनी सारी तैयारियों के बाद भी कई बार किसी किसी का अनुभव बिगड़ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये तो बताया इन्होंने एक तरीका।
दूसरा तरीका यह है कि आप इरादा तो कीजिए, यानी सबसे पहले आप अपने जाने की प्लानिंग कर लीजिए, कहीं जाने का छुट्टी भी ले लीजिए, इरादा और योजना चाहे घोषित कर दीजिए, यानी कि आप अपने अपनों को, अपने मिलने जुलने वालों को उसके बारे में बता दीजिए। आप बड़े दिनों की छुट्टियों में बम्बई जा रहे हैं। बम्बई मुंबई का ही पुराना नाम है, अभी हम आजकल आप लोग उसको मुंबई के नाम से जानते हैं। लोगों से ईर्ष्या करने दीजिए कि अमुक बम्बई का हम सीज़न देखने जा रहे हैं, यानी कि अपने आस पड़ोस पहचान वाले रिश्तेदारों को आप बता दीजिए कि हम इन छुट्टियों में बम्बई जा रहे हैं और वहाँ पर जाकर क्या नया सीज़न, वहाँ का नया माहौल, बीच वगैरह जो भी हम देखने जा रहे हैं वो हम देखने जा रहे हैं। मगर चुपके से पैक कर लीजिए ज़बरदस्त गर्म कपड़े, यानी कि मुंबई में तो कोई ऐसा मौसम रहता नहीं है कि जब हमारे यहाँ से बहुत ज़्यादा विपरीत मौसम वहाँ चल रहा हो, लगभग हमारा और उनका मौसम सेम ही रहता है। लेकिन बताइए मुंबई और कर लीजिए क्या, गर्म कपड़े पैक, यानी कि स्वेटर, जैकेट्स, ये सब चीज़ें पैक कर लीजिए और जा निकलिए बर्फ से ढके श्रीनगर में, यानी कि बताइए मुंबई और पहुंच कहाँ जाइए, श्रीनगर। श्रीनगर की ठंडे बर्फीली पहाड़ियों के बीच पहुंच जाइए वहां पर। अंग्रेजी में कहावत है, एक कील की वजह से राज्य खो जाता है। वह यूं कहें कि कील की वजह से नाल, नाल की वजह से घोड़ा और घोड़े के कारण लड़ाई और लड़ाई के कारण राज्य से हाथ धोना पड़ता है। थोड़ा मुश्किल है आपके लिए समझना, लेकिन किसी राजा, कोई राजा बहुत वीर है, ताकतवर है, बलशाली है, बहुत अच्छी उसने योजना बनाई हुई है, लेकिन जिस घोड़े पर बैठकर अगर वो युद्ध कर रहा है, मान के चलिए उस घोड़े में ही कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो क्या वो राजा युद्ध कर पाएगा? उतनी अच्छे तरीके से प्लानिंग के साथ युद्ध कर पाएगा? क्योंकि उसकी प्लानिंग कहीं ना कहीं उस घोड़े की वजह से खराब हो जाएगी। ठीक है, तो इसीलिए अंग्रेजी में एक कहावत है, कील की वजह से। तो ये कील कहाँ की है? जो घोड़े के गले में जो बंधी रहती है, उसकी नाक से जो नाल डाली जाती है उसको कंट्रोल करने के लिए, अगर उस नाल की वजह से वो नाल ढीली या टाइट या कुछ डिस्टर्ब हो जाएगी तो क्या होगा, उसकी वजह से, नाल की वजह से घोड़ा, कील की वजह से नाल डिस्टर्ब होगी, नाल की वजह से घोड़ा गड़बड़ करेगा, घोड़े के कारण राजा की लड़ाई का गड़बड़ हो जाएगी और उस लड़ाई के कारण क्या परिणाम निकलेगा, राजा को राज्य से हाथ धोना पड़ेगा, यानी वो जो युद्ध चल रहा है राजा उसे हार जाएगा।
हमारे पास छिनने को राज्य तो था नहीं। अब बात हमारी होने लगी, हमारी यानी कि लेखक की। अब लेखक कोई राजा महाराजा तो थे नहीं कि उनका राज्य छिन जाता, लेकिन इनके पास एक चीज़ की कमी थी और उस चीज़ की कमी ने इन्हें किस मुसीबत में डाल दिया वो हम आगे आगे पढ़ेंगे। पहली चीज़ थी दांत मांजने का ब्रश, यानी कि टूथब्रश जिसे आप कहते हैं, और दूसरा है मोटर की एक मामूली सी ढिबरी। मोटर की यानी गाड़ी वगैरह की या वो किसी मशीनरी की एक ढिबरी जो उसके ऊपर स्क्रू वगैरह के ऊपर जो लगाई जाती है। उस दोनों चीज़ों ने इन्हें कैसी मुसीबत में डाल दिया ये भी हम ही जानते हैं। अब यहाँ पर क्या मुसीबत आने वाली है हमारे लेखक जी के ऊपर वो हम आगे आगे देखते हैं। सोनारी एक छोटा सा गांव है, अहोम राजाओं की पुरानी राजधानी, शिवसागर से कोई 18 किलोमीटर दूर। ध्यान दें, सोनारी के बारे में बात हो रही है। सोनारी जो था वो अहोम राजाओं की पुरानी राजधानी था और ये शिवसागर से लगभग 18 मील दूर था, 18 किलोमीटर्स दूर था। बरसात के दिन थे, रास्ता खराब था। एक दिन सवेरे घूमने निकला। कौन निकले? लेखक हमारे। तो देखा कि नदी बढ़कर सड़क के बराबर आ गई है, यानी नदी का पानी बढ़ रहा है, बाढ़ जैसी स्थिति का स्थिति निर्मित हो गई थी। नदी का पानी बढ़कर सड़क के, नदी जो है वो सड़क के लेवल पे बराबर पर आ गई थी। मैं शिवसागर से 3-4 मील पर था, यानी अभी 18 मील दूरी की बात हो रही थी, लेकिन ये चल चल के अब जो शिवसागर था इनसे कितनी दूरी पर था? 3-4 मील पर था। सोचा कि एक दांत का ब्रश, नया टूथ ब्रश खरीद लूं क्योंकि पुराना घिस चला था, और मोटर की एक ढिबरी ठीक करवा ही लूं। उसकी चूड़ी घिस जाने के कारण, यानी स्क्रू जब उसके जो रिंकल्स बने होते हैं, जो सर्कल्स बने होते हैं, वो जब ख़राब हो जाते हैं तो वो स्क्रू या तो बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाता है या फिर वो खुलता ही नहीं है। तो इस तरीके की कोई स्थिति इनके साथ में निर्मित हो रही थी। तो इन्होंने सोचा क्यों ना उसको भी ठीक करा लूँ। वैसे कोई ये बहुत ज़रूरी काम नहीं थे, ये दोनों ही चीज़ें, यानी वो जो ब्रश था उसके साथ भी इनका एक दो दिन का काम चल सकता था और जो ढिबरी थी उसको ठीक कराए भी इनका एक दो दिन का काम चल सकता था। लेकिन क्या हुआ देखिए आगे। खैर, इसमें कोई 2 घंटे लग गए इस काम में, और फिर साथ में खाना बनाने में एक और घंटा, यानी टू प्लस वन, दो घंटे और एक घंटे, 3 घंटे इनको इस काम में लगा लग गए वहाँ पर।
क्या हुआ आगे? और तीन घंटे बाद वापस लौटने लगा तो देखा सड़क पर पानी फैल गया है। बाढ़ जिस तरीके से बढ़ती है, नदी का बहाव शहर की तरफ हो रहा था, पानी बढ़ गया था। पानी बड़े जोर से एक तरफ से दूसरी तरफ बह रहा था। कभी अगर यदि आपने अपने जीवन में बाढ़ का या किसी पुल पर पानी जाते हुए देखा है, कहीं ना कहीं देखा ही होगा, वैसी स्थिति निर्मित हो गई थी, क्योंकि सड़क के एक तरफ नदी थी, सड़क के इस तरफ नदी थी और दूसरी तरफ नीची सतह पर धान आदि के खेत थे, जो पानी लगातार उसकी तरफ बढ़ रहा था। पानी के धक्के से सड़क कई जगह टूट गई थी। वाटर फोर्स जो होता है, पानी का इतना ज़्यादा बहाव का दबाव जो होता है, उसके कारण सड़कें भी कई जगह से टूट जाती हैं। समाचार पत्रों में, न्यूज़ में अक्सर बारिश के दिनों में आपने ये घटनाएं सुनी होंगी। मैं फिर भी बढ़ता गया, क्योंकि आखिर पीछे भी तो पानी ही था, यानी पीछे की तरफ पानी था, तो अब आगे ही बढ़ना बेहतर था कि आगे आगे बढ़ते चले जाएं। तो लेखक ने आगे बढ़ना ही जाना, आगे बढ़ते जाना ही सही समझा। तीन घंटे बाद जब वापस लौटने लगा तो देखा सड़क पर बहुत जोर से जो बारिश थी वो पानी जो है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा था। वो पानी इतना बढ़ता जा रहा था कि आगे कुछ भी दिखता नहीं था, क्योंकि सड़क की सतह शायद दो तीन मील आगे नीची थी। कई बार आपने देखा है ना, सड़क जो होती है एक तरफ वो ऊंचाई पर होती है, कई बार वो नीचे ढलान की तरफ होती है। सड़क के दोनों ओर जो पेड़ थे उनमें कईयों सांप लटक रहे थे। अब ये सांप कहाँ से आए? क्योंकि बारिश का पानी जो यहाँ वहाँ आ रहा था वो पहाड़ों से, जंगलों से होकर आता है, तो जो सांप बिलों में रहते हैं उनके बिलों में पानी भर जाने के कारण वो सांप उस नदी के बहाव में चले आ रहे थे और अपनी जान बचाने के उद्देश्य से उन पेड़ों पर चढ़ गए थे। जहाँ जिसको जगह मिल रही थी वो वहाँ चढ़ते जा रहे थे, क्योंकि बाढ़ से बचने के लिए वे पहले सड़क पर आते, बाढ़ से बचने के लिए, लेकिन सड़कों पर भी पानी होने के कारण वो पेड़ पर चढ़ जाते थे। मैंने लौटने का निश्चय किया, पर सड़क दिखती तो थी नहीं, यानी पानी भरा होने के कारण सड़क समझ में ही नहीं आ रही थी कि रास्ता यहाँ से है, यहाँ से है या फिर यहाँ से है। अंदाज से ही मैंने बीच के पक्के हिस्से पर गाड़ी चला रहा था। मतलब अंदाज़ा जो होता है ना कि भाई जहाँ मैं खड़ा हूँ अगर यहाँ सड़क है तो ये सड़क सीधी सीधी चली जा रही है, कुछ अंदाज़ा हो जाता है पेड़ पौधों को देखकर या रोड पर लगे साइन को देखकर, जो पोल्स लगे होते हैं, खंबे लगे होते हैं उनको देखकर। तो ये अंदाजे से, अंदाजे से बीच में पक्के हिस्से पर, जो रोड का बीच का पक्का हिस्सा था उस पर ही अपनी गाड़ी चलाते जा रहे थे। मोड़ने के लिए उसे पटरी से उतारना ही पड़ेगा। अब अगर कहीं आपको मोड़ना है, टर्न लेना है, तो क्या करना पड़ेगा, उसको रोड से आपको उतरना पड़ेगा। और इधर उधर सड़क है भी या नहीं क्या भरोसा, यानी पता चला अगर यू टर्न ले लिया, राइट टर्न ले लिया, लेफ्ट टर्न ले लिया और मान के चलिए वहाँ रोड था ही नहीं तो क्या होगा।
एक और मैं एक ऐसी जगह देख चुका था कि आंखों के सामने कैसे एक समूचा ट्रक दलदल में फंसकर धंसकर गायब हो जाता है, क्योंकि इन्होंने अभी कुछ ही दिन कुछ ही देर पहले एक घटना देखी कि कहीं पर उन्होंने देखा कि कैसे एक ट्रक चला जा रहा था, लेकिन वो सड़क ना दिखने के कारण वो ट्रक जाते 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 कहीं नीचे की तरफ गया और वहाँ जाके दलदल में धंस गया। शायद वहाँ खाई हो, क्योंकि रोड इस तरफ था लेकिन ट्रक इधर चला गया, उस तरफ खाई होगी। इसलिए मोटर को बिना घुमाए उल्टे गियर में ही कोई ढाई किलोमीटर तक वापस ले आया। यहाँ सड़क कुछ ऊंची थी, यानी जिस रास्ते से गए थे उसी साइड को ये बैक होते गए। उस पर गाड़ी घुमाकर शिवसागर पहुंचा। अब ये वापस शिवसागर उसी स्थान पर पहुंचने वाले थे। शिवसागर से सोनारी को एक दूसरी सड़क भी जाती थी, चाय बागानों में से होकर। ये जो शहर है सोनारी, ये असम की तरफ है, है ना, तो वहां पर चाय के बागान तो होने ही थे। यहाँ पर सड़क अच्छी थी। इसमें सड़क के बीच में एक नदी पड़ती थी, जिस नदी को नाव से पार करना पड़ता था। मैंने सोचा कि क्यों ना जब अब ये रास्ता है तो इसी रास्ते से चला जाए, क्योंकि सामान तो सारा का सारा सोनारी में रखा हुआ था। मैं डाक बंगले से कुछ घंटों के लिए निकला। मैं डाक बंग, जो डाक बंगला था जहाँ पर इनका कुछ सामान रखा हुआ था वो उठाते हुए वहां से निकला ही तो था। शिवसागर में मोटर की एक ढिबरी कसवानी थी। ये क्यों आए थे सोनारी से शिवसागर तक? अपना टूथब्रश लेने और मोटर की ढिबरी कसवाने। दूसरा दांत ब्रश और कुछ तेल साबुन लेना था, यानी रोजमर्रा की जरूरत का सामान लेना था। बस वह भी लौटने की जल्दी के कारण नहीं लिया, लेकिन जैसे ही इन्होंने पानी भरते देखा, पानी आते देखा, तो ये दोनों ही काम उनके नहीं हो पाए। इस सड़क से नदी तक तो पहुंच गए, जैसे तैसे करके अब वो नदी तक पहुंच गए। नदी में नाव पर गाड़ी लाद दी, यानी जो इनकी वाहन था उसको इन्होंने नदी पर, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि जब नदियां क्रॉस करना पड़ती हैं तो वो नाव एक पटिया टाइप का इस्तेमाल करते हैं जिस पर अपने वाहनों को वो रख लेते हैं और नदी को उस पार पहुंचाते हैं अपना सामान। तो नदी पर नाव पर अपनी गाड़ी लाद दी और पार भी चले गए, उस तरफ पहुंच गए। यहाँ भी नदी में बड़ी बाढ़ आई थी, जो नदी थी वो भी उफान पर थी और बहते हुए टूटे छप्पर बता रहे थे। नदी अपने साथ, देखिए पानी का जो बहाव होता है ना, वो अपने साथ बहुत कुछ बहा कर लाता है। तो बहते हुए टूटे छप्पर बता रहे थे कि नदी किसी गांव को लीलती हुई, नदी किसी गांव को लीलती हुई चली आ रही है। उस नदी के बहाव में, पानी के बहाव में एक भैंस भी बहती हुई आ रही थी। आपने देखा होगा ना, जानवर जो होते हैं वो सब बहते हुए चले आते हैं। तो वो वहाँ पर नदी जो पानी था उसके बहाव के साथ एक भैंस भी, जानवर भी बहते हुए आ रहे थे। पेड़ पौधों की तो गिनती ही क्या, यानी कई पेड़ों की टूटी शाखाएं, डालियां, पेड़, घास फूस, जाने क्या क्या उस पानी के साथ बहता हुआ आ रहा था। उस पार नदी का कगारा ऊंचा था, यानी उस तरफ जो नदी थी वो थोड़ी सी ऊंचाई पर थी, उसका जो किनारा था वो ऊंचा था, कगारा। मोटर के लिए उतारा बना हुआ था, यानी जो वो बहाव के साथ जो बहकर आता है तो उसको उतारने के लिए एक छोटा सा ब्रिज टाइप का उन्होंने बना रखा था। लेकिन गांव से नाव से किनारे तक जो तख्ते डाले गए थे, यानी कि जो लकड़ी के मोटे मोटे पटिए टाइप के डाले गए थे, वो ठीक नहीं लगे थे। मोटर नीचे गिरी, आधी पानी में आधी किनारे पर। मैंने जोर से ब्रेक दबाए हुए ये बैठे हुए थे उस पे, पर अधिक देर तक तो ऐसे नहीं चल सकता था। खैर, आधे घंटे उस स्वर्ग नसैनी पर बैठे बैठे असमिया हिंदी और बंगला की खिचड़ी में लोगों को बताता रहा कि क्या करें, तब मोटर ऊपर चढ़ाई जा सकी। थोड़ा आगे ही ऊंची जगह पर एक गांव बसा हुआ था, पर मोटर रोककर चाय की तलाश की। सबसे पहले आप देखिए, बारिश के जब दिन है, बाढ़ है, तो ठंडक भी बढ़ जाती है, तो लेखक को उस समय चाय पीने का मन हुआ। यहीं सोनारी से आए दो साइकिल सवारों से पता हुआ कि वे कंधे तक, यहाँ शोल्डर लेवल तक, यहाँ तक के पानी में से निकल कर आए हैं, यानी अब जो पानी का बहाव था वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है। साइकिलें कंधों पर उठाकर, पानी यहाँ यहाँ तक और ऊपर से हाथों में उन्होंने साइकिल उठाई हुई थी। मोटर तो कदापि नहीं जा सकती, क्योंकि मोटर के ब्रेक, गियर ये सब काम ही नहीं करेंगे पानी में जाने के बाद। तो उन्होंने बताया कि वो किस प्रकार यहाँ आए हैं। इस तरह इधर निराशा भी थी, मन में अब लग रहा था कि वापस कैसे जाएंगे। पानी अभी बढ़ रहा था, जो पानी था, जो बाढ़ का पानी था वो लगातार बढ़ रहा था। यह गांव ऊंची जगह पर था, पर यहाँ कैद हो जाना मैं नहीं चाहता था। जिस समय अब ये जिस गांव में थे वो इन सारी चीज़ों से थोड़ा सुरक्षित था। लेखक लेखक चाहते तो वहाँ रुक सकते थे, लेकिन मैं यहाँ पर रुकना नहीं चाहता था। इसलिए फिर नाव पर मोटर को चढ़ाकर उसी रास्ते से ये वापस आ गए। सबने मना किया, पर मेरे सिर पे तो भूत सवार था। ये भूत सवार होना एक मुहावरा भी है, यानी किसी की उस समय हम नहीं सुनते हैं, अपने अपने मन की चलाते हैं। और हठधर्मी, हठधर्मी यानी जिद करने वाला, हठ करने वाला, हठधर्मी का अपना अनूठा रस होता है, यानी कभी-कभी जिद करने का भी एक अपना मजा होता है। रात में जैसे तैसे करके ये शिव सागर पहुंचे। एक सज्जन ने ठहरने को जगह दी। भोजन बिस्तर का प्रबंध भी हो गया। प्रबंध यानी कि अरेंजमेंट, प्रबंध।
पर मन ही मन अपने आप को कोस रहा था कि अगर मैं नया ब्रश लेने और उस ढिबरी को ठीक कराने नहीं निकला होता सोनारी की तरफ तो ये सारी मुसीबत नहीं होती, क्योंकि इसकी ऐसी तात्कालिक ज़रूरत तो थी नहीं, इतना अर्जेंट तो था नहीं उनको वो ब्रश लेना और वो ढिबरी लेना। लेकिन दोनों ही मामले ज़रूरी ना होने पर भी ये निकले और इस मुसीबत में फंस गए। लेकिन अब उपाय क्या था? इस तरह लगभग 12 और दिन उन्हें वहां पर काटने पड़े। यानी जो बारिश का पानी था, बाढ़ का पानी था नदियों में, उसको उतरते उतरते इतना अधिक समय लग गया कि लगभग 12 दिन इनको उसी गांव में काटने पड़े। क्योंकि सोनारी से यह सब जो सोनारी के आसपास के रास्ते थे जो दूसरे शहरों की तरफ जुड़ते थे, वो सब के सब बंद थे। लौट कर देखा सोनारी के डाक बंगले में भी पानी भर गया था, यानी जहाँ पर ये इनका प्रबंध था, रुकने का सामान रखा हुआ था, वो डाक बंगला भी जो था उसमें भी पानी भर चुका था। सारे कपड़े सील कर सड़ रहे थे, यानी पानी में बैग वगैरह सब भीग गए थे और पानी में पड़े पड़े जो उनके कपड़े थे वो भी स्मेल आने लगी थी, बदबू आने लगी थी उनसे और वो सड़ने लगे थे। किताबें तो गल ही गई थी, जब कपड़ों का ये हाल है तो किताबों का तो होता ही होना होना ही होना था। बचा था केवल स्नान घर में ऊंचे ताक पर रखा हुआ साबुन का डिब्बा और दांतों का ब्रश, जो शायद इनकी इस पूरी समस्या की जड़ बन गया था, क्योंकि वो बाथरूम में जो खंड बने होते हैं, जो कबर्ड बने होते हैं, वहाँ पर रखा हुआ था। तो इन दोनों चीज़ों के कारण सिर्फ और सिर्फ उनकी ये दो चीज़ें सुरक्षित रहीं, बाकी सारी की सारी चीज़ें इनकी गल के, बह के, पानी की वजह से खराब हो गई। नक्शे में मैं अब भी देखता हूँ कि वास्तव में जितनी यात्राएं स्थूल पैरों से करता हूँ उससे कहीं ज़्यादा यात्राएं मैं कल्पना के चरणों से करता हूँ। यानी वास्तव में कहीं जाने के अलावा ये कभी-कभी कल्पना से यानी अपनी सोच से ही कहीं-कहीं घूम आते हैं। लोग कहते हैं कि मैंने अपने जीवन का कुछ नहीं बनाया, सिर्फ घूमते फिरते ही रहे, आपने कोई धन संपत्ति संग्रह, वस्तुएं, घर आदि का संग्रह नहीं किया। मगर मैं बहुत प्रसन्न हूँ और मुझे किसी से ईर्ष्या भी नहीं है। ईर्ष्या यानी इनको उन लोगों से कोई जलन, कोई बैरभाव नहीं है जिन्होंने अपनी गृह गृहस्थियाँ बसा रखी हैं, बहुत सारे सामान, घर, घर, बंगला, गाड़ी, ये सब चीज़ें ले रखी हैं, इनसे इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप भी अगर इतने खुश हो तो ठीक, तो शायद आप पहले से ही मेरा नुस्खा जानते हैं। यानी अगर इन सारी चीज़ों के ना होने के बाद भी अगर आप प्रसन्न हैं, खुश हैं, तो यानी इसका मतलब आप जानते हैं कि जीवन में घूमते फिरते रहो। नहीं तो आपको मेरी सलाह है कि जनाब बोरिया बिस्तर समेटिए, बोरिया बिस्तर यानी अपना सामान पैक करिए और बस चलते फिरते नजर आइए।
यह आपका अपमान नहीं है, यह इनके जीवन का एक दर्शन का निचोड़ है। मतलब इनने जो अपनी जीवन में जो सोच, जो बात, जिस लक्ष्य पर ये पहुंचे, जो बात हासिल की, वो ये यहाँ पर आपको बता रहे हैं। रमता राम इसलिए कहते हैं कि जो रमता नहीं वह राम है। रमना का अर्थ यहाँ पर रुकने से है। कहीं आप एक स्थान पर अगर टिक गए तो टिकना ही मौत है, यानी कि जीवन है, चलते रहने का नाम है। और हमेशा इस जीवन में घूमते फिरते रहिए, कहीं ना कहीं यात्राएं करते रहिए, आते जाते रहिए। अगर आप जीवन भर एक ही जगह टिक कर अपनी मोह माया में उलझे रहेंगे तो वो तो आपका जीवन किसके समान है? जीते जी मौत के समान है। तो आपको ये पाठ समझ में आया, बहता पानी निर्मला, यानी जो चलता रहता है, जो चलता रहता है कंटिन्यू, वही निर्मल रहता है, और जो रुक गया वो थम गया। जिंदगी चलते रहने का नाम है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने ज़रूरी काम छोड़कर घूमने निकल जाएं, लेकिन अभी छुट्टियों का मौसम आने वाला है, बढ़िया अच्छी किसी जगह की यात्रा प्लान करिए और अपने परिवार के साथ उसे घूमने का मज़ा लीजिए। paath ka saar आपको समझ आ गया होगा। चलते हैं शब्दार्थ की ओर। शब्दार्थ में पहला शब्द है तृप्ति। तृप्ति का अर्थ होता है संतोष, इच्छा, इच्छित वस्तु जो आप मन में चाह रहे हैं, किसी वस्तु जिसकी कामना आपके मन में है, उसकी प्राप्ति से मन का भरना। जैसे आप बच्चों में से अगर मैं कुछ उदाहरण लेना चाहूँ, जैसे आपको नई साइकिल चाहिए तो उसको मिलने के बाद आपको तृप्ति मिल गई। किसी दिन आपको रसगुल्ले खाना है, हलवा खाना है, आप बहुत दिन से सोच रहे हैं मम्मी को टाइम नहीं मिल रहा बनाने का, लेकिन जिस दिन उन्होंने बनाया, आपने मन भर के खाया, तो आपको क्या मिला? जो सेटिस्फेक्शन मिला वही हिंदी में क्या कहलाएगा? तृप्ति कहलाएगा। अमुक यानी कोई खास, ढिबरी यानी कसे जाने वाले पेंच के सिरे पर लगा गया एक छल्ला, मशीनरी से संबंधित शब्द है। कगारा यानी नदी का कगार, यानी नदी का जो बैंक ऑफ द रिवर आप कहते हैं, नदी का किनारा। टीला यानी कुछ ऊंचा स्थान। हठधर्मी यानी जिद्दी, दृढ़ संकल्पित, जो किसी एक चीज के लिए अड़ जाए कि नहीं ये तो मैं करके ही रहूंगा, ये तो मैं पाकर ही रहूंगा, ये तो मैं हासिल करके ही रहूंगा। तात्कालिक यानी उसी समय, जो उस समय लेटेस्ट, उस समय जिस समय की ये बात हो रही है उसे क्या कहेंगे? तात्कालिक। तो आज हमने अपनी इस कक्षा में, इस वीडियो में आपने क्या देखा? paath ka saar, साथ ही साथ शब्दार्थ। पाठ के सार को आप एक से दो बार सुनकर और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और शब्दार्थ की मदद से उसमें आए कठिन शब्दों के अर्थों को आसानी से जान सकते हैं। ठीक, तो यहाँ पर आपको लगातार इन वीडियोस को देखते रहना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहना है, क्योंकि मैंने आपको बताया है, आप खुद भी जानते हैं, जो ज्ञान है वो बांटने से हमेशा बढ़ता है।
Magnet brains आपके लिए सिर्फ यही नहीं, बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस हर विषय के, छठवीं से लेके बारहवीं तक हर एक विषय के वीडियोस, साथ ही प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए आपके लिए हमेशा सज्ज है। यहाँ पर आप जैसा देख रहे हैं, magnet brains आपके लिए लाया है CBSE English medium, CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board, साथ ही साथ एनटीएससी, ओलंपिक, ओलंपियाड, सीयूईटी। साथ ही साथ आप हमसे इस बहुत सारे माध्यमों की सहायता से आप हमसे जुड़ सकते हैं, जिसमें है फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम। तो आप इनकी सहायता से जुड़ सकते हैं। ई बुक और बुक्स की भी अवेलेबिलिटी यहाँ पर है। जैसे ही आप यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई उस लिंक पर क्लिक करेंगे, एक गूगल फॉर्म की तरह ओपन होगा। जैसे ही आप उसे फिल करेंगे, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी और आप जो भी उपयोगी मटेरियल यहाँ से चाहते हैं वो आप तक पहुँच जाएगा। देखते रहिए magnet brains के वीडियोस और अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में इसके प्रश्नोत्तर के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपना ध्यान रखें। Bye bye.